सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोड़े स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NC the way of success में। आप सभी फ्यूचर में बनने वाले सोल्जर्स को, आप सभी फ्यूचर में बनने वाले ऑफिसर्स को मेरा सैल्यूट। देखिएगा, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 0.22 राइफल के बारे में। अगर आप NCC A B C certificate की एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या आप इस साल एनसीसी ज्वाइन करना चाहते हो तो यह वीडियो आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। 0.22 राइफल के रिलेटेड आपके मन में जितने भी डाउट्स होंगे वह सारे के सारे डाउट्स और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन .22 राइफल पे बनते हैं उन सभी क्वेश्चन के आंसर आपको आज इस वीडियोस के जरिए मिल जाएंगे। जैसे कि आप आपके स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, ये गोलियां दिखाई दे रही है आप सभी को। तो भाई ये गोलियां .22 राइफल की गोलियां है, ठीक है। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट को ये पता भी होगा ये .22 राइफल की गोलियां है। तो देखिएगा .22 राइफल में दो राइफल्स होती है, ठीक है। .22 राइफल में दो राइफल्स होती है। एक जो होती है वो .22 नंबर टू एम के फोर राइफल होती है, जो कि आप आपके स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, इस तरह से राइफल होती है। और दूसरी जो राइफल होती है वो होती है .22 डिलक्स राइफल, ठीक है। .22 नंबर टू एम के फोर राइफल जो है वो आपके एग्जाम के रिलेटेड इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। इसके ऊपर ज्यादा क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते, लेकिन, लेकिन जो .22 डिलक्स राइफल है भाई उसके ऊपर ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम .22 डिलक्स राइफल के बारे में सब कुछ चीजें समझेंगे। तो देखिए 0.22 राइफल को अब सेना से निकाला गया है। हमारे ऑल इंडिया में एनसीसी के जितने भी बटालियन है वहां पे उन जगह पे .22 राइफल को दिया गया है, ताकि एनसीसी कैडेट को अच्छे से .22 राइफल के बारे में बता सके और एनसीसी कैडेट्स को .22 राइफल के ट्रेनिंग दे सके। तो अब हम कुछ क्वेश्चंस समझेंगे और कुछ आंसर समझेंगे। .22 राइफल का प्रयोग एनसीसी में किस उद्देश्य से करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एनसीसी कैडेट्स के मन में हथियारों के प्रति डर या भय को दूर करने के लिए एनसीसी में एनसीसी कैडेट्स को .22 राइफल का अभ्यास कराया जाता है। तो देखिएगा, देखिए असल में होता क्या है भाई, .22 राइफल का प्रयोग एनसीसी में किस उद्देश्य से करते हैं? तो देखिए, जो भी आप बहुत सारे नए स्टूडेंट्स होते हैं यार, उनको वो कभी हाथ में तो गन तो नहीं ले सकते, वो कभी वेपन नहीं ले सकते हाथ में, तो राइफल के प्रति उनका जो भय होता है, सिंपल सी बात है, अब अगर मैं पहली बार अगर राइफल पकड़ूंगा या मैं भी गन पकड़ूंगा तो मेरे अंदर भी राइफल के प्रति तो डर होगा। उस डर को भगाने के लिए कैडेट्स के अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस लाने के लिए जो है उन्हें .22 राइफल से ट्रेनिंग कराया जाता है। क्लियर है? चलिए question second number, question number second की ओर बढ़ते हैं।
.22 राइफल का वजन कितना होता है? तो देखिए .22 राइफल का जो वजन होता है वो सिक्स पाउंड दो ऑन्स का होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। .22 राइफल का कैलिबर कितना होता है? तो देखिए .22 राइफल का जो कैलिबर होता है वो 0.22 इंच का होता है, इसीलिए इसे 0.22 राइफल कहा जाता है। क्लियर है? चलिए 0.22 राइफल का एमुनेशन कितना होता है? तो 0.22 राइफल का एमुनेशन कितना होता है? तो भाई 0.22 इंच का इसका एमुनेशन भी होता है। तो आप सभी आपके स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, मैंने फोटो भी दिखाया है, इस तरह से इसका एमुनेशन होता है। आप सही तरह से इसको देख सकते हो, इसका जो साइज होगा एमुनेशन का वो 0.22 इंच का इसका साइज भी होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 0.22 राइफल की लंबाई कितनी होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसकी जो लेंथ होती है 0.22 राइफल की जो लेंथ होती है वो 43 इंच होती है। अगर हम सेंटीमीटर में अगर बात करेंगे तो 110 सेंटीमीटर जो है भाई इसकी लंबाई होती है, ठीक है। पूरे राइफल की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स भी हम देख लेते हैं। 0.22 राइफल की इफेक्टिव रेंज कितनी होती है? इफेक्टिव 0.22 राइफल की कारगर रेंज कितनी होती है? तो 25 यार्ड होती है, ठीक है। और हिंदी में अगर मानेंगे तो हम इसको 25 गज भी हम इसे बोलते हैं। चलिए .22 राइफल की मैक्सिमम रेंज कितनी होती है? भाई आप बात करें हम मैक्सिमम रेंज के बारे में, तो देखिए .22 राइफल की जो मैक्सिमम रेंज होती है वो 1700 यार्ड्स की होती है एट 33 एंगल। अगर आप 33 के एंगल में अगर मारोगे तो 1700 यार्ड्स तक जो है उसकी मैक्सिमम रेंज होती है .22 राइफल की। क्लियर है? चीजें मक्खन के जैसी समझ में आ रही हैं। चलिए और आगे भी है ना, मैं आगे आप सभी को एक एक चार्ट दिखाऊंगा जिससे आपके मन में जो .22 राइफल के रिलेटेड जो डाउट्स होंगे ना वो पूरे मक्खन के जैसे पूरे क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ बढ़ते हैं। 0.22 राइफल की मजल वेलोसिटी कितनी होती है? तो देखिए इसकी मजल वेलोसिटी जो होती है भाई वो 2700 फीट प्रति सेकंड की होती है। और, और इस बात को भी ध्यान दीजिएगा, पहले जो थी वो 1030 फीट पर सेकंड की इसकी मजल वेलोसिटी भी होती थी। कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर देखिए आप इसमें 1030 फीट भी इसका आंसर लिख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। चलिए 0.22 राइफल में ग्रूव इन द बैरल कितने होते हैं? Important question, very very most important question है। अब बहुत सारे स्टूडेंट को, बहुत सारे कैडेट्स को यही नहीं पता है कि ये ग्रूव्स क्या होते हैं, ठीक है। इसको पहले मैं इसकी कंसेप्ट आप सभी को बता दूं। ग्रूव किसे कहा जाता है? तो बैरल के कटा वाले हिस्से को ग्रूव कहा जाता है, ठीक है। बैरल के कटा वाले हिस्से को ग्रूव कहते हैं। अब आप देखिए, जैसे कि आपको मैं एक पिक्चर दिखा रहा हूँ स्क्रीन के ऊपर, देखिए जैसे हम ट्रिगर दबाते हैं, ट्रिगर दबाने के बाद हमारे राइफल से गोली निकलती है, तो ये वो गोली जब तक वो बैरल से नहीं निकलती है, ठीक है, बैरल से नहीं निकलती है, जैसे ही वो बैरल से बाहर निकलती है, ठीक है, जैसे कि आप देख लो, हाँ, मैं एग्जांपल के लिए बताऊंगा कि जैसे कि आप राइफल का मुंह देख लो, ठीक है, मुंह बोलेंगे हम, राइफल का जो मुंह होता है वहां से जैसी ही गोली निकलती है, ठीक है, तो राइफल का जो मुंह होता है, मुंह होता है वहां पे देखो आपको कुछ खांचे दिखाई देंगे, ठीक है, कुछ छेद आपको वहां पे दिखाई देंगे, कुछ खांचे जो है आपको वहां पे दिखाई देंगे। उसी खांचे को जो है भाई वो ग्रूव कहते हैं। आप देख पा रहे हो, उसको मैं थोड़ा जूम करके और आपको दिखा दूं, उन्हीं खांचों को जो है वो ग्रूव कहा जाता है। तो .22 राइफल में कितने खांचे होते हैं? तो छह खांचे होते हैं, अलग-अलग राइफल के अलग-अलग खांचे होते हैं, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं .22 राइफल का रेट ऑफ फायर कितना होता है। तो देखिए इसका जो रेट ऑफ फायर है भाई वो दो पार्ट्स में इसको डिवाइड किया है, एक तो नॉर्मल फायर होता है और दूसरा होता है रैपिड फायर। तो नॉर्मल फायर में पाँच राउंड पर मिनट का होता है और रैपिड फायर में दस या पंद्रह राउंड पर मिनट का होता है। अब बात करते हैं .22 राइफल की सफाई की चिंदी का आकार कितना होता है। तो देखिए फोर इंच बाय थ्री बटे फोर इंच का जो है इसका सफाई की चिंदी का आकार होता है। तो उसके बाद एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, तेल की चिंदी का आकार कितना होता है। तो देखिए तेल की चिंदी का जो आकार है four inch by half inch का होता है। चलिए .22 राइफल को किस क्रम से खोला जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। .22 राइफल को किस क्रम से खोला जाता है? तो देखिए अगर आपकी, आपके राइफल को जो है अगर बॉयनेट लगा हुआ है तो भाई वो चार भागों में खोला जाएगा, अगर बॉयनेट नहीं है आपके राइफल को तो वो तीन भागों में खोली जाती है। तो सबसे पहले हम बॉयनेट को खोलेंगे जिसे हम संगीन कहते हैं, उसके बाद हम स्लिंग चेन को उतारेंगे, उसके बाद बोल्ट असेंबली को उतारेंगे, फिर जो है हम मैगजीन को उतारेंगे। हम इसको मैगजीन भी बोल सकते हैं, केस कलेक्टर भी आप इसको बोल सकते हो, ठीक है। अब .22 राइफल को किस क्रम से जोड़ा जाता है? देखिए जैसे हम राइफल को खोलते हैं तो उसका उल्टा कर दो, आपकी राइफल जो है वो जुड़ जाएगी। तो हम सबसे पहले मैगजीन को लगाएंगे या उसको हम केस कलेक्टर भी बोलते हैं, या बोल्ट असेंबली को भी, बोल्ट असेंबली लगाएंगे, उसके बाद उसके बाद स्लिंग चेन को लगाएंगे, फिर जो है वो बॉयनेट को लगाएंगे। तो इस तरह से हमारी जो राइफल है वो जुड़ जाएंगी। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ये एक, .22 राइफल किस देश की बनावट है? इंपॉर्टेंट है, मैं बताऊं, आप जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं ना इसका आंसर आप सभी को नहीं पता है, ठीक है, किसी को नहीं पता है इसका आंसर, मैं ये कंफर्म बोल सकता हूं यहाँ पे। तो .22 राइफल किस देश की बनावट है? तो देखिए ये जो है वो युगोस्लाविया की है। कहाँ की है? तो युगोस्लाविया की है, ठीक है। ये राइफल की बनावट युगोस्लाविया की है, इस देश ने इस राइफल को बनाया है। अभी मैं आप सभी को एक चार्ट दिखाऊंगा, आप देख सकते हो आपके स्क्रीन के ऊपर एक चार्ट है, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, या अगर आपको इस चार्ट को अगर डाउनलोड करना है, आप यहाँ पे सब कुछ चीज़ें आप डिटेल से पढ़ सकते हो। आप सभी को अगर इस चार्ट्स को डाउनलोड करना है तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पे मैसेज करिएगा। मेरे इंस्टाग्राम का जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, अगर आप जैसे ही मुझे मैसेज करोगे तो मैं जो है वो फोटो आपको भेज दूंगा आपके इंस्टाग्राम पे, ठीक है। अ, आई होप कि आपको ये वीडियो में दी जानकारी समझ में आई होगी और मुझे ये बताइए कि भाई ये वीडियो बनाने में ना बहुत मेहनत लगी है। मुझे कमेंट करके ये ज़रूर बताएं कि आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा, ठीक है। आगे चल के एनसीसी और डिफेंस के रिलेटेड जानकारी पाने के लिए आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो। आगे चल के आपको इसी तरह की नई इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमेशा मिलती रहेगी। आपका कीमती समय निकालकर वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। मिलता हूं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।